हेलो ट्रेडर्स, अपोलो हॉस्पिटल को आज हमने ट्रेड किया था। निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में ऐसा कोई खास सेटअप बना नहीं था, सो आज हम शिफ्ट कर गए थे सीधे अपने स्टॉक्स पर। अपोलो हॉस्पिटल आप लोगों को मॉर्निंग में हमने शेयर भी किया था अपने ग्रुप में, इसमें बाइंग करनी है, लेवल क्या रहेंगे। और ये स्टॉक आज शिवेन जी ने, शिव जी ने अपने शेयर किया था। सो काफ़ी अच्छा इस स्टॉक ने मूवमेंट भी दिखाया। जैसे ही 915 का ब्रेकआउट अप साइड की तरफ हुआ था, यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा एक सीधा मूवमेंट, बिल्कुल प्योर मूवमेंट अप साइड की तरफ आया है। वो जो है ना A B C D pattern, high low, again देखिए हाई लो, ये हाई बना और वापस से देखिए प्राइस इन दो रेंजेस के अंदर रह गया, ना इसका हाई प्रॉपर ब्रेक हो पाया और ना ही दिन का जो फर्स्ट वाला अपना स्विंग बना था वो। मार्केट पूरी तरह से अपने इस रनिंग जोन के अंदर ही रुकी हुई है। एक बेहतरीन प्रॉफिट हम लोगों को दिखाया अपोलो हॉस्पिटल ने। आप डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो डेली टाइम फ्रेम पर देखिए प्राइस में पिछले दो दिन से एक रेंज के अंदर रुका हुआ था, एक ही जोन में रुका हुआ है प्रॉपर। देखिए आप देखोगे Falling Rose पैटर्न से नज़र घुमाइए, Falling Rose पैटर्न से जस्ट हम लोग एक लो मार्क करते हैं, सपोर्ट मार्क कर दिया, ये मेरा एक सपोर्ट एरिया है। अब यहाँ पर ये रेड वाली कैंडल का लो मार्क कर लो, प्राइस इस पिन बार में और जो सेकेंड लास्ट रेड कैंडल बनी है, इन दो कैंडल से प्राइस हमारा एक जोन के अंदर है। ये देखिए ये जो वॉल्यूम है यहाँ पर वॉल्यूम कम हो गई, ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, बट प्राइस अपनी रेंज नहीं छोड़ रहा है। आज क्या किया है, 915 का हाई जैसे ही मार्केट ने ब्रेक किया ना अपसाइड की तरफ, हाईज अपसाइड की टू तरफ जा रहे हैं और लो अपसाइड की तरफ जा रहे हैं। लास्ट के सेकंड कैंडल में आप देखोगे, अभी आगे चल कर इसको और अच्छी तरह से समझेंगे। और जो स्विंग था वो अपना टारगेट पॉइंट था। वापस से देखिए फाइव मिनट पर हम लोग आएंगे। सो इस जगह पर 915 की कैंडल थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पर देखिए तो यहाँ पर कैंडल्स थोड़ी सी ज़्यादा बन गई थी। वापस ने भी थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पर चलेंगे। यहाँ देखिए ये जो रेड कैंडल बनी है ना, ये अपना एंट्री की जगह थी, एंट्री का पॉइंट था। सो यहाँ पर अपनी एंट्री थी, स्विंग अपना स्टॉप लॉस बन गया था। जो स्विंग था मॉर्निंग का 492 के आसपास, वो अपना प्रॉफिट बुक कर लिया था हम लोगों ने। एंड ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं। सो ऑर्डर बुक में देखिए 150, 150 क्वान्टिटी के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ था। 4878.70 नेट एंट्री का पॉइंट था हमारा। एस एल जो लगा था इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगाया था four eight six, four eight six zero point one zero का अपना स्टॉप लॉस था। और जो टारगेट हमने बुक किया है five, four nine five two point two zero का अपना टारगेट, प्रॉपर टारगेट मार्केट ने हम लोगों को आज के दिन दिखाया। मतलब किसी भी तरह से नहीं, जब हम लोग स्टॉक्स को ट्रेड कर रहे हैं चिल होकर के बैठते हैं, पूरे दिन उसका होल्ड करते हैं जब तक हमको टारगेट नहीं मिल जाएगा। सेम चीज़ स्टॉक्स के अंदर, जब तक टारगेट मिलेगा नहीं उतनी जल्दी फिर छोड़ते नहीं हैं, चाहे वो ऑप्शन हो चाहे स्टॉक हो। सेम एटीट्यूड हमारा दोनों सेगमेंट्स के लिए। अगर हम स्टॉक्स में होल्ड कर रहे हैं, लॉन्ग होल्ड कर रहे हैं, तो ऑप्शन से भी हम स्कैल्पिंग नहीं कर रहे हैं। जब तक हमारा टारगेट नहीं मिल जा रहा है तब तक हम उसको होल्ड कर रहे हैं। कोई स्कैल्पिंग नहीं किसी भी मार्केट के लिए, मेरी कोई स्कैल्पिंग नहीं, कभी भी हम एक या दो कैंडल के लिए काम नहीं करते। सो आज का जो प्रॉफिट है अपना अपोलो हॉस्पिटल के अंदर eleven thousand twenty five rupees का प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट। एक दूसरा स्टॉक हम देख रहे थे बजाज फाइनेंस, बाइंग करनी थी लेकिन कोई अच्छा सेटअप नहीं मिला उसके अंदर, पूरे दिन हमें नहीं मिला, सो ट्रेड एग्जीक्यूशन नहीं हुआ।
स्टार्टिंग जो होती है ना, हम अगर स्टार्ट करने जा रहे हैं मार्केट में तो शुरुआत में कौन कौन सी चीज़ें, किसका हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए, तो वो स्टार्टिंग का फेज़ है, किस तरह से हम उसको टैकल करेंगे, इसके ऊपर आज एक डिस्कशन करने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरुआत करते हैं अपोलो हॉस्पिटल के अपने ट्रेड से। क्या देखा था हमने, क्या देखते हुए इसके अंदर अपनी एनालिसिस की थी, बाइंग क्यों की एंड ओवरऑल अपनी एनालिसिस क्या थी, लॉजिक क्या था इस ट्रेड का पूरे एग्जीक्यूशन का हमारा। देखिए डेली टाइम फ्रेम पर हम लोग चलेंगे, जितने भी आंसर हैं हमें एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले सब कुछ जो भी एनालिसिस रही है वो डेली टाइम फ्रेम पर आपको देखने को पड़ता। कोई भी स्टॉक हो, सिर्फ अपोलो हॉस्पिटल नहीं, इस प्राइस एक्शन को अपने मन में उठा लो और इस प्राइस एक्शन से हमने एक नहीं कम से कम पचास से ज़्यादा ट्रेड एग्जीक्यूट करके आपको दिखाए हैं, सिर्फ एक इस प्राइस एक्शन से। प्राइस आपका किसी भी एक लेवल से अप साइड की तरफ जा रहा है एंड वहाँ से वापस ही नीचे की तरफ गिर रहा है। ओके, अगेन अप साइड की तरफ और फिर से प्राइस आपका नीचे की दिशा में गिर रहा है एंड इसने एक ब्रेकआउट कर दिया, प्राइस आपका नीचे की तरफ आ गया। अभी हुआ क्या कि जिस एरिया को प्राइस हमारा ब्रेक नहीं कर पा रहा था, बहुत इत्मीनान के साथ इसको समझना, ये कोई टेक्निक नहीं है, सिंपल सी वो चीज़ें हैं कि जिसको कि हम लोग प्रॉपर ऑब्जर्वेशंस के थ्रू समझते हैं। ये वो प्राइस एक्शन है ना, हम मान लीजिए हम आपको बुलिश या बेरिश कंटिन्यूएशंस कोई भी फॉर्मेशन हम अगर पढ़ा रहे हैं ना, ना तो वो आपको किसी बुक में मिलेंगे, ना किसी वेबसाइट में मिलेंगे, ना किसी को आप इसके ऊपर डिस्कस करते हुए देखोगे, कहीं नहीं। ये प्रॉपर अपनी ऑब्जर्वेशन के साथ और इतने दिन जो मार्केट में समय दिया है, काम किया है, उसके थ्रू समझ में आई है। और ऐसा सिर्फ हम इकलौते ही नहीं है, आप भी अगर काफ़ी दिन से मार्केट में काम कर रहे हो ना, तो कुछ कुछ ऐसे प्राइस एक्शन होंगे जो सिर्फ आप ही जानते होंगे, जो सिर्फ और सिर्फ आपने ही ऑब्जर्व किए होंगे, वो कोई नहीं कर सकता। हमारा पॉइंट ऑफ व्यू मार्केट को रीड करने का क्या है, ये किसी दूसरे का हो ही नहीं सकता। सौ लोग बैठे हैं तो सौ लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू मार्केट को लेकर के सौ तरह का है, इसीलिए मार्केट चलती भी है। तो वो जो प्राइस एक्शन है, वो जो ऑब्जर्वेशंस हैं, सौ तरह के ऑब्जर्वेशन होंगे उन सौ लोगों को अगर आप स्टडी करोगे। ये हमारे अपने ऑब्जर्वेशंस हैं जो इतने दिन तक मार्केट में काम करने के बाद, देखने के बाद, स्टॉप लॉस देने के बाद, टारगेट्स देने के बाद जो थोड़ी बहुत चीज़ें समझ में आती हैं। अब मान लीजिए किसी भी एक सपोर्ट पर मार्केट बार बार आकर के रीटेस्ट कर रही है, अगेन रीटेस्ट कर रही है और यहाँ से प्राइस सीधे आपका नीचे की तरफ आ गया। अब इसमें होता क्या है कि जिस लेवल को प्राइस इतने दिन तक सपोर्ट में कन्वर्ट कर रहा था, अब वही इस वाली कैंडल से, ये जो सबसे लास्ट वाली कैंडल जिसने सपोर्ट ब्रेक किया, सो इस कैंडल की वजह से अब ये वाले सपोर्ट आपके बन गए रेजिस्टेंस। सिंपल सी चीज़ है ना, resistance become support, support become resistance. मालूम है, सबको मालूम है। इसका यूज़ कैसे करोगे? अब यहाँ पर हम लोग क्या देख लेते हैं कि जो ये वाली हमारी कैंडल है, अगर आप इसका लो मार्क कर लो तो हमारे पास एक नया सपोर्ट मिल गया।
और अप साइड में हमें मिल गया रेजिस्टेंस। ठीक है, मार्केट क्या कर रही है, इस जोन में ये मूव कर रही है। हम सिर्फ इसलिए नहीं कह रहे कि इस बड़ी वाली कैंडल ने आपका प्रीवियस सपोर्ट ब्रेक किया तो ये इस कैंडल का लो मेरा सपोर्ट बन गया, नहीं, हम मानते हैं कि इस वाली कैंडल का लो मेरे लिए एक सपोर्ट है, जो ये वाली अपनी कैंडल है। हम ये मानते हैं कि ये सपोर्ट है। अभी मार्केट को भी इसे प्रूफ करने का मौका दो। आप देखोगे कि जो एग्जीक्यूशन हमने किए हैं वो तुरंत नहीं कर दी। प्राइस एक दो दो दिन तक लगातार मूव किया है। वॉल्यूम के स्ट्रक्चर से जब आप देखोगे तो इन दो वॉल्यूम्स में इस वाली कैंडल का जो वॉल्यूम था ज़्यादा था, यहाँ पर जो वॉल्यूम बनी है ये कम हो गई, ये एक नेगेटिव कैंडल थी। एंड यहाँ पर देखिए प्राइस ने अप साइड की वॉल्यूम दिखा दी, वॉल्यूम ज़्यादा आ गई। सो एक तरह से आप देखोगे जो हाई है हमारे, ये वाली कैंडल नेगेटिव होते हुए भी इसने अपना हाई ब्रेक किया है, जो सेकंड वाली कैंडल, जो लोज है वो प्रोटेक्ट हुए, मतलब लोज भी अप साइड की तरफ गए और हाइज भी अप साइड की तरफ गए एंड वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई है। इसके बाद में फिर हम शुरुआत में चले जाते हैं कि प्राइस ने यहाँ पर हमारा सपोर्ट लिया था, सपोर्ट टूटा, अभी रेजिस्टेंस बन गया। सो प्राइस अपने एक सपोर्ट और एक रेजिस्टेंस में है। यहाँ से अगर ये ऊपर की तरफ निकला तो ये अप साइड की तरफ, और अगर यहाँ से नीचे की तरफ टूट गया ना तो फिर ये डाउन साइड की तरफ। एक चीज़ हो गई। अब यहाँ पर देखिए जो हमारी सेकंड वाली कैंडल है ये एक रेड कैंडल है। अब रेड कैंडल को आप इस तरह से समझिए कि जैसे फर्स्ट वाली हमारी कैंडल है, ये हो गया, फर्स्ट वाली कैंडल हमारी है green candle, okay, and second candle जो हमारी बन रही है रेड कैंडल बनी। रेड कैंडल कैसे, या इसको हम कर देते हैं ब्लैक। चलिए ये ब्लैक कैंडल है, बट ब्लैक कैंडल भी एक गैप अप ओपनिंग दिखा रही है। गैप अप ओपनिंग दिखा है, उसने हाई अपसाइड की तरफ लगा दिया एंड लो इधर दिखा दिया। सो यहाँ पर हुआ क्या, एक बेसिक स्ट्रक्चर क्या हुआ कि प्राइस ने अपने हाई को अपसाइड की तरफ शिफ्ट किया है एंड लोज को भी अपसाइड की तरफ शिफ्ट किया। देखने में आपको ये बेरिश लग रही है, बट प्राइस जब आप देखोगे तो ये एक बुलिश सिग्नेचर है क्योंकि प्राइस अपसाइड की तरफ गया है, हाइज जो है ये अपसाइड की तरफ शिफ्ट हुए हैं। देखिए लो और ये हाई। वॉल्यूम देखोगे तो फर्स्ट वाली कैंडल की वॉल्यूम आपकी कम थी एंड सेकंड वाली कैंडल की वॉल्यूम फर्स्ट से ज्यादा हो गई। इस तरह से वॉल्यूम के स्ट्रक्चर बन रहे हैं। और ये हरकत कहाँ पर हो रही है, एग्जैक्ट हमारे रेजिस्टेंस पॉइंट पर। तो जैसे ही प्राइस में, अब ऐसा तो नहीं है कि तुरंत ब्रेकआउट हो जाएगा, तुरंत हम एग्जीक्यूशन कर देंगे। यहाँ पर हमने देखा कि प्राइस ने 915 की एक कैंडल बनाई जो कि हमारी रेंज के ऊपर में थी। पहली चीज तो लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस ने अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ही ओपनिंग दिखाई, रिटेस्ट होने के लिए प्राइस नीचे की तरफ आया, बाद में प्राइस हमारा ये अपसाइड की तरफ चला गया। जैसे ही प्राइस ने अपने डे के रेजिस्टेंस को ब्रेक किया लोअर टाइम फ्रेम पर, यहाँ पर हमने अपनी एंट्रीज ली और जो स्विंग बन रहे थे उस जगह पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगा दिए। अट्ठारह रुपए के अट्ठारह रुपए कुछ पैसे का मेरा स्टॉप लॉस आया था आज के सेशन का। ये प्राइस एक्शन समझ में आया, स्टॉप लॉस टारगेट तो बाद में डिस्कस करेंगे। एक हमारा सपोर्ट एरिया, ज़्यादा दूर नहीं जाते हुए आप सिर्फ सपोर्ट्स को मार्क कर लो। अब इस स्विंग को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया गया। अभी इसी स्विंग को और हम अगर पीछे की हिस्ट्रीज की चेक करें तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर भी प्राइस ने सपोर्ट ही लिए हैं। कितनी बार, एक दो तीन, एक दो तीन, एंड यहाँ से प्राइस हमारा सस्टेन हो गया और इसी जगह पर ये रुका हुआ है, है ना, इसी जगह पर रुका है। एंड ये जो हमारी रेड वाली कैंडल है इसने ब्रेकआउट दिखा दिया। इसके बाद में आप देखोगे कि एक और रेड कैंडल बनी थी यहाँ पर, इसने भी तो क्लोजिंग की, यानी कि अब ये कैंडल हमारी बन जाती है एक सपोर्ट लाइन, एंड ये जो रेड वाली कैंडल है ये भी बन जाती है हमारी एक सपोर्ट लाइन। प्राइस ने इस वाली कैंडल के फॉर्म कर देने के बाद में अपने आप को अप साइड की तरफ शिफ्ट किया था। यहाँ पर क्लोज कर देने के बाद में अप साइड की तरफ शिफ्ट करेगा या नहीं करेगा दूसरी बात है, लेकिन लोअर टाइम फ्रेम पर स्ट्रक्चर्स तो हमें अप साइड की तरफ के ही दिख रहे हैं। पिछले दो दिन से मार्केट हमारी अपनी रेंज, अपनी एक लेवल के अंदर ही कैंडल्स को फॉर्म कर रही है। यहाँ पर आप वॉल्यूम देखोगे तो वॉल्यूम भी आपको इंक्रीज होते हुए दिखाई पड़ेंगे। प्राइस ने डाउन साइड की तरफ देखिए क्लोजिंग की यहाँ पर, एंड यहाँ से देखिए क्या हुआ ना, एक ग्रीन कैंडल बनी। इसके बाद में अगले दिन फिर से आपकी वॉल्यूम इंक्रीज हो गई, बट प्राइस, प्राइस ने क्या किया, एक ब्लैक कैंडल के बावजूद जो हाइज हैं ये अपसाइड की तरफ शिफ्ट हुए हैं, लोज अपसाइड की तरफ शिफ्ट हुए हैं। समझ में आ रहा है? अब हमें क्या कर लेना है, एक लेवल के ऊपर जैसे ही प्राइस निकल रहा है हम यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि जब जब प्राइस नीचे की तरफ आया इसने अपसाइड का मूवमेंट दिखाया है। एक सपोर्ट को मार्केट ने नीचे की तरफ ब्रेक किया, अब अगर इसको नीचे जाना तो फिर ये नीचे चला, नीचे चला जाए। ये ऊपर क्या कर रहा है, पिछले दो दिन से मार्केट यही तो इंडिकेट कर रहे हैं हम लोगों को, हाइज अपसाइड की तरफ जा रहे हैं, लोज अपसाइड की तरफ जा रहे हैं, और एक सपोर्ट ब्रेक होने के बाद ये हरकत हो रही है, मतलब लोज पूरी तरह से शिफ्ट हो रहे हैं। अगर प्राइस को नीचे की तरफ जाना तो ये लो ब्रेक करते हैं। अब देखो जो भी मार्किंग हमने की है लोअर टाइम फ्रेम पर इसके क्या इंपैक्ट पड़ रहे हैं। एंड यहाँ पर इस ब्लैक वाली कैंडल को बिल्कुल हम लोगों को छोड़ नहीं देना है, इसको हम मार्क करते हुए चलेंगे, ठीक है। अब मेरा सिर्फ ये काम बचता है कि जितनी भी हमने रीडिंग की है, इस रीडिंग के अकॉर्डिंग हमें ये तो समझ में आ गया कि प्राइस हमारा सपोर्ट पर है एंड पिछले दो दिन से इसके सपोर्ट भी प्रोटेक्ट हो रहे हैं और रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहे हैं, मतलब कि ये स्ट्रांग है वॉल्यूम्स के थ्रू भी एंड प्राइस के थ्रू भी। अब जो भी एक्टिविटी बचती है हमें आज ये देखना है कि मॉर्निंग के जो मूव्स हो रहे हैं वो किस तरह के मूव हैं। सिंपली चले जाएंगे हम लोग थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पर, क्योंकि आज जो टाइम फ्रेम हमने यूज़ किया वो थ्री मिनट का टाइम फ्रेम था। सो यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, कल के हाई को मार्केट ने किया है ब्रेक इस जगह से, एक नाइन फिफ्टीन की कैंडल बनी, यहाँ पर देखिए ये वाली कैंडल है। जस्ट हमने क्या किया कि डे की जो फर्स्ट कैंडल है इसका हाई मार्क कर लिया, क्योंकि ये हमारा सबसे पहला रेजिस्टेंस होता है। मार्केट ने यहाँ पर इसको कर दिया ब्रेक, है ना, क्लोजिंग कर दी और इस कैंडल से मिल गए रिट्रेसमेंट्स। वॉल्यूम आप देखोगे तो वॉल्यूम भी आपको बढ़ते हुए क्रम में दिखाई पड़ेंगे, नाइन एटीन और नाइन ट्वेंटी।
जनरली क्या होता है ना कि 9:50, 9:45 से पहले हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते नहीं हैं अपना, लेकिन आज जिस तरह के मूवमेंट और जिस जगह पर हमें अपोलो हॉस्पिटल दिखा तो ग्रुप में तुरंत ये स्टॉक शेयर कर दिया गया कि 9:45 की जो कैंडल तुरंत ग्रुप में शेयर कर दिया गया कि 9:15 के ऊपर ये रिट्रेसमेंट की कैंडल शायद मेरे हिसाब से बनी थी। आप देख लेना ग्रुप में, शायद आपको वहाँ पर ये रेड कैंडल दिख। यही अपना एंट्री का पॉइंट था और जस्ट इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ था, यानी कि ये स्टॉप लॉस का एरिया था। कल का जो हाई था ये इंपॉर्टेंट क्यों हुआ हमारे लिए, क्योंकि उसके एक दिन पहले का हमने लो मार्क कर लिया, तो एक तो ये लो बन गया। कल का जो हमारा लो बना वो ये वाला था, लो अपसाइड की तरफ जा रहा है, और हाई हमारा कहाँ था, ये वाला था प्रीवियस टू प्रीवियस डे का। और उसके एक दिन बाद का जो हमारा हाई बन रहा था, यानी कि कल का जो हाई बन रहा था वो ये वाला हाई बन रहा था। प्राइस इन सपोर्ट से अपसाइड की तरफ उठा। अगर मार्केट ने प्रीवियस डे का हाई ब्रेक किया है तो इसे क्या करना होगा ना, प्रीवियस डे का लो ब्रेक करना होगा अगर इसे नया लो लगाना है। और अगर ये चीज़ नोट कर लीजिए, किसी भी दिन का मार्केट अगर हाई ब्रेक करती है, किसी भी दिन का अगर मार्केट हाई ब्रेक कर रही है और वो अप साइड की तरफ सस्टेनेबिलिटी नहीं दिखा रही है और प्रीवियस रेंज के अंदर आकर के ट्रेड कर रही है, इसके बावजूद भी अगर वो स्टॉक वीक है तो उसे उसी दिन का लो ब्रेक करना होगा। और अगर मार्केट यहाँ पर नखरे दिखा रही है, लो ब्रेक नहीं करी, यहीं से अपने लेवल्स को अप साइड की तरफ ब्रेक कर रही है। इस तरह से देखिए, समझ पा रहे हैं ना क्या हो रहा है। सेम जगह से मार्केट उस दिन का लो अगर ब्रेक नहीं कर पा रही है एंड यहीं पर इसके मूवमेंट आपको हायर लोस के शुरू हो जाते हैं। ये देखिए, higher high higher low, higher high higher low, higher high higher low, support protected, support protected. आज की मार्केट में क्या हुआ, एग्जैक्ट जैसे ही मार्केट ओपन हुई, जिस तरह से प्रीवियस टू प्रीवियस डे का हाई टूटा, लो प्रोटेक्टेड, जिस तरह से प्रीवियस अपना कल का हाई टूटा, लो प्रोटेक्टेड, उसी तरह से आज का हाई ब्रेक हो गया। नाइन फिफ्टीन कैंडल के और कल का हाई भी हमारा टूट गया। समझ में आया ना, एक दिन की ट्रेड एनालिसिस करने में ये सारी चीज़ें, ये सारे पॉइंट ऑफ व्यू, इतनी सारी एनालिसिस वॉल्यूम और प्राइस की लगती है। ऐसे ही नहीं हो जाता है कि आंख बंद करके बस मन हुआ red candle short, green candle short, या ग्रीन कैंडल देख करके बाई हो गया, यूं ही नहीं हो जाता है। एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले की सारी एनालिसिस होती है, कंप्लीट करो, ट्रेड एग्जीक्यूट करो। नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है कि फिर आप ट्रेड से अर्ली एग्जिट दिखा दो, कर ही नहीं पाओगे। क्यों करोगे ही क्यों, डर किस बात का? आपने जो रिस्क लिया है वो भी आपने अपनी पॉकेट के अकॉर्डिंग ही लिया है, जितना आपकी पॉकेट अलाउ कर रही है उस तरह से आपने अपना रिस्क लिया। अब यही चीज़ है कि शुरुआती स्टेज में जब हम लोग आते हैं ना कि ट्रेड में फर्स्ट स्टेज में जब हम लोग काम कर रहे हैं, स्टार्टिंग फेज में शुरुआत ही कर रहे हैं, तो कुछ मिस्टेक्स हैं जो हम लोग करते हैं। हर वीडियो में हम यही बात बोलते हैं। कल भी जो वीडियो अपलोड किया था, तीन दिन पहले जो वीडियो अपलोड किया था उसमें भी यही बात कही थी, आज भी वही बात हम रिपीट कर रहे हैं। देखिए, ज़्यादातर लोग तो जो आते हैं ना मार्केट के अंदर, वो इन्फ्लुएंस होकर के आते हैं। स्टॉक मार्केट नाम की कोई चीज़ है, किसी ने लाख डेढ़ लाख दो लाख बना लिया तो चलो हम लोग भी बना लेते हैं। पैसा कहाँ से आएगा? पैसा किसी से उधार ले लेंगे, या मेरे पास में इतना पैसा है कि हम मार्केट में डाल देंगे, नुकसान कर लेंगे, कोई बात नहीं, हमें उसके ऊपर फ़र्क नहीं पड़ता। इस तरह से लोग अपना पैसा लेकर के आते हैं। थिंकिंग क्या रहती है ना, चलो पैसा बना लेते हैं, यहाँ पर किस्मत देखते हैं कि क्या होता है किस्मत के भरोसे। शुरुआती फेज़ यहीं से स्टार्ट होता है। शुरुआत कहाँ से करोगे आप मार्केट की? देखिए, अगर इस तरह से इन्फ्लुएंस होकर के आ रहे हो तो अभी से हम आपको बता दें आप पैसा तो ना बना पाओगे, शुरुआत में तो बिल्कुल नहीं बना पाओगे। दो तीन साल वो तो बर्बादी के आपके रखे हुए हैं, क्योंकि इन सारी चीज़ों को हमने बहुत पास से महसूस किया है। क्या तरीका है मार्केट के अंदर अगर आप आए हो तो ठीक है, नुकसान कर लिया कोई बात नहीं, लेकिन अब क्या करें? शुरुआत करो तो शुरुआत करें कहाँ से? देखिए, कुछ फेजेस होते हैं, आपको उन फेज से मार्केट से गुजरना पड़ता है। ऐसे ही नहीं कि आकर के सीधे आपने ऑप्शन मार दिया, जिसको देखो वो option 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 options, घर लुट रहा है ऑप्शन करना है, ऑप्शन करना है, ऑप्शन, नौकरी छोड़ छोड़ के ऑप्शन कर रहे हैं, प्रॉफिटेबल नहीं लेकिन फुल टाइम ट्रेडर बने बैठे हैं, ऑप्शंस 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 कर रहे हैं। जब एक स्टेज आती है पूरी तरह से टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, ये हालत हो जाती है, फिर आपको एक पीडीएफ खरीदने तक के पैसे नहीं बचते हैं। कोई किसी अच्छी बुक, एना कोलिंग की बुक है खरीदनी है, लेकिन हमारे पास पैसे ही नहीं है क्योंकि सारा पैसा तो हमने लुटा दिया। अब अकल आई है जाकर। शुरुआत में ही संभल जाओ ना। एजुकेशन की इतनी कमी है मार्केट के अंदर, इतनी कमी है जिसका कोई जवाब नहीं। कहीं पर भी नहीं देखोगे, देखते होगे आप किसी को कि वो एजुकेशन की बातें करे, क्यों ही करे वो। हम आपको बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, हम आपको वॉल्यूम्स पढ़ा रहे हैं, हम आपको प्राइस पढ़ा रहे हैं, समझा रहे हैं। सिर्फ यही नहीं कि हम सिर्फ बक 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 कर रहे हैं, हम उसके ऊपर प्रॉपर ट्रेड एग्जीक्यूट करके दिखा रहे हैं, प्रॉफिट निकल रहा है, लॉस निकल रहा है, जो निकल रहा है सब सामने है, सारी चीज़ें हो रही हैं, पीएनएल दिखा रहे हैं, सब कुछ। अब पीएनएल तो बात करना थोड़ी सी शर्म लगती है क्योंकि पीएनएल में, पीएनएल में भी आजकल ड्रामा स्टार्ट हो गया है। बहुत ध्यान से और ईमानदारी के साथ में इस चीज़ को देखना और इसको शामिल करने की कोशिश करना अपने trading के, जब आप शुरुआती फेज़ में हो तब। सबसे पहली चीज़ है बुक्स। बुक्स मस्ट हैं, रीड करो, you should read books. Book की अहमियत ये होती है, सबसे पहली चीज़ तो हिंदी में आपको कोई भी बुक नहीं मिलेंगी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, क्योंकि हिंदी में कोई अच्छा ट्रेडर अभी तक ऐसा नहीं हुआ है जिसने बुक लिख दी हो। जितनी जानकारी अभी हमें है, मे भी हो सकता है हम इसमें गलत भी हो सकते हैं, लेकिन अभी तक हम जितना जानते हैं आपको हिंदी में स्टॉक मार्केट की कोई अच्छी बुक नहीं मिलेगी। यहाँ पर बुक वही लिख रहा है जिसको कि लगता है बुक सेल हो जाएंगी तो उसका कुछ रिवेन्यू वो जनरेट, वो अपनी बुक्स लिख रहे हैं, हालांकि उन्हें नहीं पता है कि ट्रेड किया कैसे जाएगा, लेकिन इतनी सारी चीज़ें उनके पास हैं कि वो लोग ये काम कर सकते हैं, तो उन्होंने अपनी बुक्स लिख दी, उसको पब्लिश करवा दिया, तो उसको अमेज़ॉन पर सेल करें, तो सब कुछ हो रहा है। हम किसी भी चीज़ पर या किसी पर्सन पर ऑब्जेक्टिव होकर के बात नहीं करें, हम सभी को ले रहे हैं। कोई भी अच्छी बुक आपको हिंदी में मिलेगी ही नहीं, कोई भी लिख रहा है तो वो सतही स्तर की चीज़ें हैं सारी, वो पहले भी किसी वीडियो में शायद ये बातें बोल चुके हैं। अगर आपको बुक्स पढ़नी है स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, इंट्राडे में बुक्स पढ़नी है, एक बहुत अच्छी बुक है trading विजार्ड करके, आपको अच्छे अच्छे ट्रेडर्स के इंटरव्यूज़ उसके अंदर मिलेंगे, बुक्स पढ़ो और इंग्लिश में ही आपको अच्छी बुक्स मिलेंगी। तो आप चाहो ना चाहो आपको इंग्लिश में जाना पड़ेगा। अगर आप हिंदी में पढ़ोगे तो खुद का नुकसान करोगे। मज़ा बहुत आ जाएगा, आपको कैंडल स्टिक पढ़ने को मिल जाएगा, आपको पिन बार पढ़ोगे, आप उसमें मदर कैंडल पढ़ोगे, आप उसके अंदर सिमेट्रिकल ट्रायंगल पढ़ लोगे, shooting star, evening star, ground, grave stone, मतलब तमाम चीज़ें आप पढ़ लोगे। पढ़ने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन काम किसी चीज़ की नहीं होती, एक पैसे का काम नहीं होता। इसलिए बुक पढ़ो, इंग्लिश में ही बुक्स हैं उसको पढ़ो, नहीं समझ में आ रहा दो बार तीन बार उसको गूगल ट्रांसलेटर ओपन कर लो, वहाँ पर लगा लगा करके अपने जो वर्ड समझ में नहीं उसे पढ़ो, लेकिन पढ़ो, बुक्स पढ़ो। सबसे पहला स्टेप यही होगा आपका। सेकंड है आपका इंटरव्यूज़। अच्छे अच्छे इंटरव्यूज़ पढ़ो, डेविड पॉल के इंटरव्यूज़ देखो, सुनो, आपको ना ऐसी ऐसी चीज़ें समझ में आएंगी जो हो सकता है आपको समझने में दो चार पाँच या दस साल लगे। एक इंसान का जब इंटरव्यू लिया जा रहा है या कोई अच्छी बुक लिखी जा रही है तो बुक यूं ही कुछ भी उसके अंदर नहीं लिख देगा, अगर सीरियसली वो बैठ करके बुक लिख रहा है। जैसा हम बोल रहे हैं ना, एक अच्छी बुक आप पढ़ोगे तो पूरी उसकी trading जर्नी क्या रहा है, क्या उसका एक्सपीरियंस रहा है, क्या अच्छी बातें रहीं, क्या बुरी बातें रहीं, वो अपने पूरे trading एक्सपीरियंस को 100-500 पेज के अंदर उतारने की कोशिश करता है। इस तरह से आपके हाथ में एक वो बुक आती है जो कि ऑलरेडी एक एक्सपीरियंस होता है, जो कि पेजेस के रूप में आपके पास है। पढ़ो उसको, इंटरव्यूज़ देखो, इंटरव्यूज़ में आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। ये शुरुआती फेज़ है, हम लोग जिस फील्ड में जा रहे हैं उस फील्ड के जो मास्टर हैं उनको देखो, उनको समझो, सुनो, उनसे बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। ज़रूरी नहीं है कि आगे गड्ढा तो जानबूझ करके गड्ढे में गिरना, हो सकता है इसकी जानकारी हमें एक बोर्ड लगा हुआ वहाँ पर दिख रहा है कि आप हार्मफुल, चोट लग सकती है, आगे मत जाओ, आप वहाँ से मुड़ जाओ ना, क्यों उसमें गिरना। वो चीज़ें हमें मालूम है, जो चीज़ अभी हम बोल रहे हैं ना कि शुरुआत में ऑप्शन मत करो तो मत करो, करना है तो करो, हम मेरा तो काम है, हम आपको रोक रहे हैं, करना करो, आगे आप करोगे नुकसान ही वो हमें पता है। इसी तरह से ये बुक्स हैं, वो आपको एक्सपीरियंस देंगी छोटा छोटा। नहीं पढ़ना है बुक्स, नहीं देखना इंटरव्यूज, नहीं किसी की बात सुनिए, आप जाओ, नुकसान ही होगा जितना अभी तक समझ में आया है। इसके बाद में आता है, अब आपको देखना होगा कि मार्केट में अगर हमें बाइंग या फिर सेलिंग करनी है तो क्या तरीके हैं उसके, कैसे हम लोग इस चीज़ को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। तो मार्केट को बहुत सारे पार्ट में डिवाइड किया गया है। यहाँ पर इक्विटी सेगमेंट्स हैं, यहाँ पर ऑप्शंस हैं, यहाँ पर फ्यूचर्स हैं, डेरिवेटिव सेगमेंट है, एमसीएक्स मार्केट है, फॉरेक्स है, करेंसी है, बहुत मतलब एक तरह से आप देख लो तो कई सारे सेगमेंट्स बने हुए हैं। आपको पर्टिकुलर एक सेगमेंट चूज़ करना पड़ेगा। आप शुरुआती फेज़ में हो अगर, तो आपके लिए बहुत अच्छा है कि आप इस वाले सेगमेंट को, सारे स्टॉक्स में शुरुआत में इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर आप निफ्टी 50 के जितने भी स्टॉक आपको मिल रहे हैं, ONGC, NTPC, ये सारे स्टॉक हटा दो जो कि कम लिक्विड स्टॉक है, इनको हटा करके जो हाई लिक्विड स्टॉक है जिनमें वॉल्यूम्स आ रही हैं, ऐसे स्टॉक को पकड़ो और उन्हें रीड करना शुरू कर दो। खूब पढ़ो उन स्टॉक्स को, पढ़ो, पढ़ो पढ़ो। रीडिंग के लिए आपको कुछ टेक्निक्स की ज़रूरत पड़ेंगी, जो अभी हमने बताया। कुछ नहीं करके आप सिंपल मदर कैंडल जिसमें वॉल्यूम ऑलरेडी बहुत सारे हमने टेक्निक्स डाल रखी, कोई भी टेक्निक उठाओ और उन टेक्निक्स की मदद से रीड करो। ऐसे ही नहीं कि हाई लो मार्केट के बस आप पढ़ने बैठ गए। एक टेक्निक उठाओ, डिक्रीजिंग रोज या Falling Rose, इन पैटर्न्स के अकॉर्डिंग आप प्राइस को पढ़ो, समझो। बाकी जो अदर सेगमेंट्स हैं उनको छोड़ दो। रीज़न क्या है छोड़ देने का? क्योंकि जब आप इक्विटी पढ़ रहे हो तो वहाँ पर आप रीडिंग करने के लिए जाओगे या फिर ट्रेड एग्जीक्यूशन करने के लिए जाओगे तो सारी क्वांटिटीज़ आपके हाथ में होंगी। इक्विटी कभी भी ज़ीरो नहीं होगी। एक दिन में एक, एक स्टॉक, अगर निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक ले लोगे तो वो चार से पाँच परसेंट से ज़्यादा मूव नहीं देगा। और ये पाँच परसेंट पता है हम बोल रहे हैं बहुत ज़्यादा, वरना डेढ़ दो परसेंट के अंदर एक नॉर्मल स्टॉक अपना दम तोड़ देता है पूरे दिन का। सिक्योरिटी रहेगी, सिक्योर रहोगे। सिक्योर रहने का मतलब है कि रीडिंग जब आप करोगे या ट्रेड एग्जीक्यूशन जब आप करोगे तो आपका नुकसान होगा ही नहीं। ऑप्शंस करने जाओगे, हो सकता है वहाँ पर एक ट्रेड का आपका एक ट्रेड का जो लॉस है मान के चलते हैं हज़ार रुपये का हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ हैं, और ये हम कम बोल रहे हैं, हज़ार से ज़्यादा ज़्यादा का लॉस आप एक क्वांटिटी में एक लॉट में कर दोगे। हो सकता है हज़ार रुपये में जब आप इक्विटी के अंदर प्रैक्टिस करो तो ये दस दिन पंद्रह दिन चले और ये हज़ार रुपये भी ख़त्म ना हो, आप, आप इतना नुकसान भी ना कर पाओ। लेकिन सीखोगे किसमें, वहाँ एक ट्रेड में आप उतना नहीं सीख पाओगे, सीख पाओगे जितना यहाँ पर बीस ट्रेड में आपको मार्केट सिखा देगी। इक्विटी पकड़ो भाई, अब हमें नहीं ट्रेड करना आ रहा है, वो सेगमेंट हमें ट्रेड करना नहीं आ रहा, तो हम क्यों वहाँ पर जाएंगे? हम उससे छोटे सेगमेंट में काम करेंगे ना। हमें मेन रोड पर बाइक चलानी नहीं आ रही, कार चलानी नहीं आ रही, हम क्यों वहाँ पर जाएंगे? हमें नहीं आ रहा है किसी व्हीकल को चलाना तो हम मेन रोड पर जाकर के ड्राइविंग करने लगेंगे। शुरुआत में हम कोई पार्क देखते हैं, कोई सुनसान सड़क देखते हैं, वहाँ पर अपने व्हीकल को उठाते हैं, वहाँ पर हम प्रैक्टिस करते हैं। पर डर ही नहीं है, कम स्पीड में चलेंगे, चलाना नहीं आता है आपको, आप मेन रोड पर जाकर के ऐसे व्हीकल को चलाने की कोशिश करो जिसको कि आपके आपने चलाया ही नहीं है, एक्सीडेंट तय है, नुकसान तय है, जानबूझ करके क्यों वहाँ जाना। तो रुक जाओ, इक्विटी में रीडिंग्स करो, इक्विटी में प्रैक्टिस करो, कम क्वांटिटी के साथ में काम करो, यहाँ पर पहले प्रॉफिटेबल हो जाओ, धीरे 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 करके अपनी क्वांटिटीज इंक्रीज कर दो, समझ में आने लगा, मार्केट खूबसूरत लगेगी, खूबसूरत मार्केट लगेगी। अभी हो सकता है एक नेगेटिविटी बनी होगी मार्केट के अंदर, तो सब लोग लॉस ही कर रहे हैं, पैसा जाता ही आता नहीं। अरे आप करो तो, जिस तरह से हम बोल रहे हैं वैसे आप शुरुआत करो। स्विंग trading की ऐसी ऐसी टेक्निक है, आपको लॉस होगा ही नहीं। फिक्स इनकम स्टॉक मार्केट से निकल के आएगी अगर आप इक्विटी के अंदर, इक्विटी स्टॉक्स के अंदर आप स्विंग trading स्टार्ट कर दो। ये खूबसूरती है मार्केट की, जो आजकल लोगों ने बना दिया है ना मार्केट को, ऑप्शन ऐसा लगता है स्टॉक मार्केट को स्टॉक मार्केट नहीं ऑप्शन मार्केट बना दिया उसे, जिसको देखो ऑप्शन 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 ख़त्म करके रख दिया। ये होता है तरीका काम करने का, समझ गए। अब इसके बाद में कुछ टेक्निक्स हैं, हमने इक्विटी सेगमेंट को चूज़ कर लिया काम करने के लिए, अब हमें ज़रूरत पड़ेगी टेक्निक की। ये टेक्निक कौन-कौन सी होंगी? हम लोग कई तरह से मार्केट को रीड करते हैं। वो तरीके क्या होते हैं, जैसे कि स्मार्ट मनी होता है, आपने सुना होगा, smart money, price action, and इसके बाद में आता है आपका, आपको ये चूज़ करना पड़ेगा कि आप इन तीनों में से किस टेक्निक के थ्रू मार्केट को रीड करने जा रहे हो।
सिर्फ यहाँ पर हम लोग कैंडल को लेकर के रेड कैंडल देख ली, ग्रीन कैंडल देख ली, जो फर्स्ट इंप्रेशन पड़ा उसके अकॉर्डिंग बाई सेल नहीं होता है। हमें चूज़ करना पड़ेगा आपको कैसे ट्रेड करना है, टेक्निक क्या रहेंगी आपकी, स्मार्ट मनी, प्राइस एक्शन के थ्रू आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है या फिर इंडिकेटर्स के थ्रू एग्जीक्यूशन करना है। एक भी चीज़ को उठा लो, सबसे जो ख़राब है वो ये वाला है। इसके ऊपर जिसने भरोसा किया इसने उसको ही गिरा दिया, बहुत बहुत मार मारी है इन्होंने। इसके बाद में फिर प्राइस एक्शन आता है अपना। प्राइस एक्शन इतना ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है ना, इतना ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है। प्राइस एक्शन के अंदर आप वॉल्यूम को मर्ज कर दो, सिर्फ प्राइस एक्शन के अंदर आप वॉल्यूम को मर्ज कर दो, आप इतने बेहतरीन रिजल्ट्स देखोगे जिसका कोई जवाब नहीं। जितना छोटा ये आगे चल करके बात करेंगे तो इस तरह से ये तीन सेगमेंट बन जाएंगे अपने। ऐसे में रीड करना होगा तो या तो स्मार्ट मनी को पकड़ो, प्राइस एक्शन को पकड़ो, इंडिकेटर को पकड़ो। किसी भी किताब को हम लोग ख़राब नहीं कह सकते जब तक हमने उसको पढ़ा ना हो, समझ रहे हैं। किसी भी बुक को हमें ख़राब कहने का कोई राइट नहीं है, कोई अधिकार नहीं है अगर हमने उसको पढ़ा ना हो। उसी तरह से किसी भी सेगमेंट को ख़राब कह देने का मेरा कोई राइट नहीं है। हमने इंडिकेटर्स का इतना यूज़ किया है ना, आखिरी में हमें क्या पता कि यही एक चीज़ पता चली कि कोई भी इंडिकेटर है वो प्राइस और वॉल्यूम के कॉम्बिनेशन से ही बनता है। जितने भी इंडिकेटर्स हैं वो प्राइस एंड वॉल्यूम को कैलकुलेट करके अलग-अलग रिजल्ट्स देते हैं, जिससे कि अलग-अलग तरह के इंडिकेटर्स बनते हैं। तो पहले प्राइस का मूवमेंट होगा, बाद में कैलकुलेशंस होंगी और कुछ इंडिकेशन हमें हमारे इंडिकेटर के थ्रू मिलता है कि यहाँ पर ये हो सकता है, यहाँ पर ये हो सकता है। समझ में आ रहा है ना? तो सब कुछ डिराइव होता है प्राइस एक्शन से। हमें पहले जो देखना होगा वो प्राइस एक्शन को देखना होगा, इसलिए इंडिकेटर्स शुरुआत में लोग बहुत यूज़ करते हैं लेकिन बाद में ख़त्म हो जाता है। किसी भी प्रोफेशनल ट्रेडर को आप पकड़ोगे ना तो बहुत कम ही आपको ऐसे मिलेंगे गिने चुने ट्रेडर जो इंडिकेटर का यूज़ कर रहे हैं, वरना हर ट्रेडर, हर प्रोफेशनल ट्रेडर, ज़्यादातर प्रोफेशनल ट्रेडर आपको प्राइस एक्शन पर काम करता हुआ ही दिखाई पड़े। प्राइस एक्शन और वॉल्यूम, इसको देखो। अब ये जी एक चीज़ हम आपसे बोल रहे थे ना कि क्यों ऐसी जगह जाना जहाँ पर मालूम है कि आपको चोट लग जाएगी, हम बोल रहे हैं कि मत जाओ, फिर भी आपको जाना है तो जाओ। फिर भी अगर आपको इंडिकेटर्स के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो करो, घूम फिर के आओगे आप यहीं पर, है ना। तो या तो शुरुआत में आओ या फिर बाद में आओ। स्मार्ट मनी के ऊपर मेरी जो पढ़ाई है ये इस वक्त हम इस स्टेज में है कि हम इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्योंकि smart money is a huge subject, बहुत बड़ा सब्जेक्ट। प्राइस एक्शन भी और स्मार्ट मनी भी, मतलब ये बहुत बड़े सब्जेक्ट है। लाइफ कम पड़ जाएगी, बड़े सब्जेक्ट आप कंप्लीट नहीं कर पाओगे, इतने ह्यूज सब्जेक्ट्स। समझ में आया? बुक पढ़ो, इंटरव्यू, सेगमेंट आपने चूज कर लिया, सेगमेंट को ट्रेड किस तरह से करना है आपने ये भी देख लिया। अब हमें ये देखना है कि जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए आ रहे हैं, क्योंकि अभी तो आप प्रैक्टिस करो तो प्रैक्टिस के बाद में एग्जीक्यूशन आपको करना है किस तरह से। फिफ्थ नंबर पर आएगा एग्जीक्यूशंस के तरीके। तो सबसे पहला होता है कि आप फर्स्ट टाइम बहुत कम क्वांटिटी के साथ में, इसको हम लिख सकते हैं कि लेस क्वांटिटी के साथ में काम करो, लेस क्वांटिटी के साथ में काम किया जाएगा और ये काफ़ी दिन तक होता है। इसके बाद में फिर आप अपना पर डे का जो रिस्क होता है, पर डे रिस्क है, इसको फिक्स करना पड़ता है। आपको स्टॉप लॉस का रेशियो निकालना पड़ेगा और आपको अपने टारगेट्स के रेशियो निकालने पड़ेंगे। समझ गए? अब ये जितनी भी चीज़ हमने यहाँ पर लिख दी है, बिना किसी डिस्ट्रैक्शंस के साथ में अगर आपने इसको फॉलो कर दिया तो तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। और अगर नहीं फॉलो कर पाए तो फिर आप भटकते रहोगे। कुछ बहुत बड़ी चीज़ हमने लिख दी, सिंपल से छः पॉइंट है, कौन ऐसा है जो इसको फॉलो नहीं कर लेगा। कुछ दो टूल हम आपको बताएंगे, उन टूल की आप प्रैक्टिस करोगे। सबसे पहला फिबोनाची, ये टूल है, इंडिकेटर्स में नहीं मिलेंगे आपको, टूल बॉक्स में फिबोनाची मिल जाएगा। और दूसरा इंडिकेटर्स सेगमेंट में जाओगे तो आपको वॉल्यूम्स मिलेंगे। वॉल्यूम्स को और फिबोनाची को एक बार आप सीखो। फिबोनाची इज़ अ रेशियो, ये एक तरह का रेशियो दे देगा। और फिबोनाची, फिबोनाची को पढ़ने से पहले आप वॉल्यूम्स को देखो। वॉल्यूम्स आपको किस तरह से, नॉर्मल सभी लोग जानते हैं ना, इस तरह से आपको वॉल्यूम्स शो करती है, ठीक है। अच्छा, वॉल्यूम्स कम ज़्यादा हो रहे हैं, लेकिन रीडिंग में हम वॉल्यूम्स का यूज़ कैसे करेंगे ये आपको समझ में आएगा धीरे धीरे प्रैक्टिस। जब आप लगातार प्रैक्टिस करोगे, बिना रुके काम करोगे ना, तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। कुछ कैंडलिस्टिक पैटर्न्स होते हैं, हमारा अपन, अपने जो हमारे पैटर्न्स है कैंडल्स के, वो फिक्स पैटर्न है, वो ये ट्रेडिशनल पैटर्न नहीं है। पिन विन बार का यूज़ ना हम करते हैं, कभी पहले किया था, छूट गया, हम अब उसका यूज़ नहीं करते। अब हमारे अपने प्राइस एक्शन है, कुछ कैंडल के कॉम्बिनेशंस को मिला करके हमारे फॉर्मेशंस बन रही हैं, उन फॉर्मेशंस का ही यूज़ हम लोग कर रहे हैं। इतना इतना छोटा सा काम, अब हम चाहें तो इसी छोटी सी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के ये वो फलाना ढिमकाना, ये वॉल्यूम, वो इंडिकेटर, फलाना इंडिकेटर, ये इंडिकेटर, कौन सी कैंडल किस कलर की बनेगी ये जानना है तो ये करें और वो कर दें, करते रहो आप। लेकिन ये बुनियादी और बेसिक चीज़ें हैं, कुछ नहीं करके अगर आप मार्केट में शुरुआत ही कर रहे हो ना, सिर्फ इतना सा वीडियो देख करके आप लग जाओ अपने ऊपर और समय दे दो बस। नेक्स्ट इम्पॉसिबल है कि फिर आप मार्केट में कभी रो, कभी नहीं रोगे। नुकसान तो मतलब करोगे ही नहीं, नुकसान कर ही नहीं सकते, नुकसान होगा ही क्यों, हम तो उतना रिस्क ही नहीं ले रहे हैं ना। रिस्क लेने के लिए अभी हमने आपको एक बात बताई ना, आप अपनी पॉकेट कैपेसिटी से बड़ा रिस्क लोगे ही नहीं। ये होता क्या है कि मान लीजिए हम पचास रुपये का रिस्क एक दिन में ले रहे हैं, आप उतना ही रिस्क ले सकते हो कि एक दिन हमने जितना रिस्क ले लिया, एक दिन के रिस्क को हम अगले एक साल तक कंटिन्यू रख सकते हैं, फिर भी हमारे ऊपर असर नहीं पड़ेगा कि लॉस हो। समझ गए ना इस बात को? मतलब हम रोज़ कंटिन्यूअस एक साल तक जितने भी ट्रेड एग्जीक्यूट करें, अगर हमने आज पचास रुपये का ट्रेड एग्जीक्यूट किया, यानी कि पचास रुपये का लॉस हम आज अगर ले सकते हैं, तो पूरे एक साल तक कंटिन्यूअस हम पचास रुपये का लॉस कर सकते हैं। ये आपकी कैपेसिटी है। और एक साल तक रोज़ एक ही अमाउंट का लॉस जब हम करना अपना तय करते हैं, तो वो वो अमाउंट ऐसा होना चाहिए कि जो बिल्कुल भी आपको नुकसान नहीं पहुंचाए, खलेगा नहीं आपको। समझ रहे हैं ना, हम अपनी बात शायद क्लियर नहीं कर पा रहे हैं। एक दिन मान लीजिए आपका लॉस है पचास रुपये का, हमारा पचास रुपये से ज़्यादा का लॉस नहीं, हम पचास रुपये का लॉस बेयर कर सकते हैं। तो वही पचास रुपये का लॉस आप रोज़ एक साल तक कंटिन्यूस करोगे और आपके ऊपर फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। समझ गए? अब ये पचास रुपये किसी के लिए हज़ार हो सकते हैं, किसी के लिए पाँच हो सकते हैं, किसी के लिए दस रुपये भी हो सकते हैं। तो ये जो लिबर्टी मिलेगी ये दुनिया का कोई सेगमेंट आपको दे ही नहीं सकता सिवाय इक्विटी के। मज़ा आ जाएगा काम कर। इस तरह से आप काम करोगे तो आगे बढ़ जाओगे, फिर मार्केट क्या चीज़ है मार्केट ये आपको पता चलेगा। ज़्यादा आप चमक धमक में भागोगे, इधर उधर करोगे, जो आईसीटी चैनल के बारे में आपको बता रहे हैं, आप देखिए उन्होंने शायद ही कभी अपना फेस दिखाया हो।
कितनी सिंपल नॉलेज रहती है उसकी, लेकिन वो वो इंसान कम देखेगा, वहाँ पर कम लोग जाएंगे। जो चीज़ें हम बता रहे हैं ना, इसको जो हम हम जो चीज़ें बता रहे हैं इसको लोग कम देखेंगे, वो हम जान रहे हैं। उसका रीज़न क्या है कि हम इक्विटी के बारे में बता रहे हैं, इक्विटी ट्रेडर्स कम है, तो अपने पास वो लोग आते हैं <laughs> जो ऑप्शन में ऑलरेडी लुट चुके हैं, बर्बाद हो गए हैं, अब उनको समझ में आता है, अकल आती है कि यार चलो उससे पहले हमें इसे मास्टर करना पड़ेगा, तो वो लोग आते हैं। इस वजह से क्या है ना कि अपने चैनल के व्यूज़ कम रहते, लोग कम है, उसकी ऑडियंस ही नहीं है तो कहाँ से लोग देखेंगे। जो समझदार हैं वो देखेगा। तो जो इस तरह के जो वीडियोज़ हैं कि क्या करें, शुरुआत कहाँ से करें, हमें पता है कि अपने चैनल पर जितने भी लोग हैं वो सब ऑलरेडी पढ़े लिखे लोग हैं। पढ़े लिखे इन द सेंस कि मार्केट का काफ़ी सारा एक्सपीरियंस उन्हें है, एक्सपीरियंस होल्डर ही अपनी ऑडियंस। अपने चैनल पर बहुत कम ही ऐसे लोग होंगे कि जो बहुत शुरुआती स्टेज में हैं और बस शुरू शुरू में ही आ गए, ऐसे बहुत कम लोग होंगे। अदरवाइज सारे के सारे सभी लोग जितनी भी ऑडियंस है अपनी, ये सब एक्सपीरियंस होल्डर ऑडियंस है। अगर शुरुआत बहुत अर्ली एज में, बहुत फर्स्ट स्टेप में हो तो हो सकता है आपको अपने जिस तरह से एनालिसिस करते हो आपको समझ में भी ना आती हो कि क्या कह रहे हैं। वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो गया, सपोर्ट क्लियरेंस, हो सकता है आपको समझ में भी ना आता हो। फिलहाल ये सब दूसरी बातें हैं, जो भी चीज़ें अभी तक हमने बताई हैं इसको शामिल कर लो अपने सिलेबस में। कोई भी प्रॉब्लम होती, कोई इशू रहता है, कुछ क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, उसका हम रिप्लाई कर देंगे आपको। आपको डीमैट अकाउंट अपना ओपन करवाना है, बहुत आपके पास तो होगा ही अगर मार्केट में काम कर रहे हो, नहीं है तो आप ओपन करवा सकते हो। गूगल पर जाओ, सिंपली कोई लिंक विंक नहीं है अपना, सिंपली आप गूगल पर जाओ, आप किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूशन करना चाह रहे हो उसके अकॉर्डिंग। प्रैक्टिशनर हो, बहुत ज़्यादा ब्रोकरेज नहीं देनी है, पैसा बचाना है, सीधे कोटक सिक्योरिटीज़ में जाकर के अपना अकाउंट ओपन करा लो। हम जिस ब्रोकर को यूज़ करते हैं वो अपना एस्प्रेसो है। एस्प्रेसो से थोड़ी बहुत हमें ये रहता है कि शुरुआत से हम काफ़ी दिन से हम एस्प्रेसो ही यूज़ कर रहे हैं। पहले एंजल वन रहा, उसके बाद में अपस्टॉक आया, अभी हम एस्प्रेसो पर हैं। और इधर छोटे छोटे कई सारे ब्रोकर्स ने यूज़ किए, छोड़ दिए, यूज़ किए, छोड़ दिए। ज़ीरोधा को तो वैसे ही हमने छोड़ दिया, वो बेचारा बदनाम है <laughs> वो बदनाम है, उसको तुमने छोड़ ही दिया है। कुछ दिन हमने ज़ीरोधा पर काम किया था बस, वो भी शायद आप लोगों को पता भी ना हो। अभी अपना एस्प्रेसो है, तो एस्प्रेसो में क्या है, अगर आप लॉस करोगे तो एक साइड की ही ब्रोकरेज आपकी पड़ेगी, अगर लॉस किया है तो एक साइड की ब्रोकरेज पड़ेगी, एक साइड की ब्रोकरेज आपकी कैंसिल हो जाएगी, वो नहीं पड़ेगी, ब्रोकर नहीं लेगा। दूसरा क्या है, ऑर्डर बड़े स्मूथ लगेंगे। तीसरी चीज़, बाई चांस मान लीजिए आपने लास्ट तक अपनी पोजीशन को छोड़ दिया कि हमें बिल्कुल लास्ट में ब्रोकर ही निकालेगा, तो जितने भी अदर सेगमेंट्स हैं जैसे ज़ीरोधा, बहुत वो लोग पैसा ले लेते हैं। गलती से मान लीजिए आपने छोड़ दिया या भूल गए कि चलो ब्रोकर हमें निकाल देगा, या भूल गए मान लीजिए किसी रीज़न से, तो काफ़ी पैसा ले लेता है बाहर निकालने का। एस्प्रेसो में एक को पैसा नहीं पड़ेगा, ज़ीरो पैसा।
ये लिबर्टी मिल जाती है। तो किस किस टाइप के आप ट्रेडर हो, शुरुआती स्टेज में हो, कोटक में अपना अकाउंट ओपन कराओ, ट्रेड मारो। ब्रोकरेज बहुत न, बहुत कम, जी खाली टैक्स ही जाएगा जो जाएगा, ब्रोकरेज तो पड़ती ही नहीं। उसके बाद में आप एस्प्रेसो पर आ सकते हो, जब लगे कि यार बहुत ज़्यादा हो फिर एस्प्रेसो इसी का यूज़ कर सकते हो। चलिए, हम कोई प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, एक, एक, एक अपना बस हम एक राय दे रहे हैं। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर सकते हो। सिर्फ इसलिए नहीं कि वहाँ पर स्टॉक्स मिल रहे हैं, हम लेवल देते हैं या बाई सेल करना है, सिर्फ इस वजह से नहीं, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर लर्निंग के लिए काफ़ी सारी चीज़ें हम कोशिश करेंगे आगे से। अभी इधर काफ़ी दिन से हमने लर्निंग के उसके ऊपर कॉन्सेप्ट्स अपलोड करना कम कर दिए हैं, तो लर्निंग पर्पज़ से आपको प्राइस एक्शन और स्मार्ट मनी से रिलेटेड आपको बहुत सारी चीज़ें अपने चैनल पर मिल जाएंगी। टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लो। Good bye and we will meet again.